JTC Holidays प्रस्तुत करता है Munnar virtual tour. Trek, walk, चहलकदमी या बोटिंग में लिप्त, क्योंकि मुन्नार में इको पॉइंट एक ऐसी जगह है जहां आप मलाईदार बादलों को तैरते और पहाड़ियों पर लुढ़कते हुए देखते हैं। यह मुन्नार के चार मुख्य झरनों में से एक है और साहसिक साधकों के बीच बहुत लोकप्रिय है। धुंध और हरियाली से सराबोर पोथामेडू का नज़ारा ट्रैकिंग के लायक जगह है। यह संग्रहालय मुन्नार के चाय बागानों के सभी अग्रदूतों को श्रद्धांजलि के रूप में खड़ा है, जिन्होंने इसे केरल के प्रमुख चाय वितरकों में से एक में बदल दिया। एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान मुन्नार के सिटी सेंटर से 45 मिनट की ड्राइव पर स्थित है और पश्चिमी घाट के शिखर पर स्थित है। यह मनोरंजन पार्क मुन्नार में घूमने के लिए कुछ जगहों में से एक है, जहां आप असंख्य मज़ेदार गतिविधियों का आनंद ले सकते हैं। शीर्ष स्टेशन की यात्रा शुरू करें और लगभग 20 किलोमीटर की ड्राइव के बाद इस खूबसूरत दर्पण जैसी झील को देखें। इस दिलचस्प जगह में नवपाषाण युग से संबंधित 15 विभिन्न प्रकार के डोलमेन्स हैं और जिनमें से कुछ लौह युग के हैं जो इस जगह को मुन्नार दर्शनीय स्थलों के लिए सर्वश्रेष्ठ बनाते हैं। चिनार वन्यजीव अभयारण्य पश्चिमी घाटों के बीच कई अद्भुत चोटियों के साथ इसकी सुंदरता को बढ़ाता है। जैसा कि नाम से पता चलता है, कार्मलागिरी एलिफेंट पार्क में एक हाथी की पीठ के ऊपर बसने के दौरान पार्क के चारों ओर ले जाने वाली कुछ लंबी यात्राओं का आनंद लिया जा सकता है। थेक्कडी की ओर जाने वाले नेशनल हाईवे पर 20 किलोमीटर ड्राइव करें और आप इस आकर्षक झरने को सड़क के किनारे देखेंगे। एक पहाड़ी का यह अलग थलग ऊंचा टुकड़ा एक ऐसा स्थान है जो आपको घंटों तक बांधे रखता है। चोक्रामुडी एराविकुलम नेशनल पार्क में समुद्र तल से 7200 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। मट्टुपेट्टी डेयरी फार्म, जिसे इंडो स्विस फार्म के रूप में भी जाना जाता है, केरल में इंडो स्विस परियोजना के तहत शुरू किया गया एक डेयरी फार्म है। मुन्नार गर्मियों के दौरान केरल के लोगों के लिए एक आदर्श पलायन है, जिसमें कुछ सबसे अनोखे अनुभव हैं और इनमें से एक अनुभव एक ट्रीहाउस में रहना है। यह नीलगिरी ढलानों पर एक सुरम्य वक्र है जो मुन्नार से टॉप स्टेशन और मट्टुपेट्टी के रास्ते में लगभग तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह जलप्रपात एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान का हिस्सा है और मुन्नार से उदुमलाईपेट्टी के मार्ग पर पड़ता है।
मुन्नार में सबसे अधिक मांग वाला गंतव्य अनामुडी चोटी 8842 फीट है, जो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। देवीकुलम हरे भरे हरियाली और सुंदरता के बीच बसा एक अनोखा छोटा हिल स्टेशन है। मुन्नार के बहुत करीब स्थित यह एक दिन की यात्रा के रूप में घूमने के लिए एक आदर्श स्थान है। मुन्नार से लगभग 15 किलोमीटर की दूरी पर रोडोवैली स्थित है, जो खिले हुए रोडोडेंड्रोन पेड़ों के लिए प्रसिद्ध है और समुद्र तल से 8000 फीट की ऊंचाई पर मीसापुलिमाला की चोटी पर स्थित है। पन्ना चाय बागान और चमकीला नीला आकाश पोस्टकार्ड परफेक्ट तस्वीरों के लिए सबसे अच्छी पृष्ठभूमि बनाते हैं। कई झूलों से लेकर एक छोटी सी नहर तक, किनारों पर रंग बिरंगे फूलों की भूलभुलैया से लेकर मुलायम घास तक, मुन्नार में आराम करने के लिए पार्क एक आदर्श स्थान है। ताज़ा, सुरम्य और शांत लॉकहार्ट गैप वो परिदृश्य है जहां पहाड़ियों की नीली परतों पर तैरती धुंध पाई जाती है, जिसे मुन्नार के इस स्थान से देखा जा सकता है। दो एकड़ में फैले पौधों की प्रजातियों, फलों, फूलों और फसलों के ढेर सारे सुगंधित तैरते धुएं, 360 डिग्री के तवे पर विभिन्न रंगों से लदी एक ऐसी जगह है जो केवल मुन्नार में स्थित है। टॉप स्टेशन प्रतिष्ठित कन्नन देवन हिल स्टेशन का एक हिस्सा है, जो चारों ओर से शानदार नज़ारों से घिरा हुआ है। पल्लीवासल फॉल्स केरल की पहली हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजना के स्थल पल्लीवासल गांव में एक प्रसिद्ध झरना है। मुन्नार की हरियाली के बीच बसा हाई रेंज क्लब ब्रिटिश संस्कृति और विरासत से भरी एक अनोखी हवेली है। शीर्ष मुन्नार पर्यटन स्थलों में शुमार कुतुमकल जलप्रपात अपने परिवार या दोस्तों के साथ कुछ गुणवत्तापूर्ण समय बिताने के लिए एक आदर्श स्थान है। यह साफ सुथरा, सुव्यवस्थित और अत्यधिक शांत ब्रिटिश काल का चर्च अपनी दीवार की हर ईंट में इतिहास का वर्णन करता है। थेकडी के रास्ते में मुन्नार से लगभग 13 से 14 किलोमीटर के बाद आपको नेशनल हाईवे पर एक गुफा के प्रवेश द्वार के सामने एक बोर्ड दिखाई देगा और बोर्ड रॉक गुफा के बारे में एक बहुत ही दिलचस्प कहानी पढ़ता है। मुन्नार शहर से 10 किलोमीटर दूर स्थित चिथिरापुरम एक आकर्षक पहाड़ी गांव है जो शीर्ष मुन्नार पर्यटन स्थलों में से एक है। मुन्नार में सबसे बड़े चाय बागानों में से एक सेवन मल्ले टी एस्टेट की यात्रा की योजना बनाएं।
थिरुमेनी सांस्कृतिक केंद्र आपको केरल के दो बहुत प्रसिद्ध और सम्मानित कला रूपों, कलारीपयट्टू और कथकली के हंस बम्पिंग प्रदर्शनों के साथ हरी पहाड़ियों, सुगंधित चाय के मैदानों, धुंधले क्षितिज के सुंदर सेट में एक शाम बिताने का मौका देता है। मुन्नार फ्लोरिकल्चर सेंटर, जिसे मुन्नार रोज गार्डन के नाम से भी जाना जाता है, मुन्नार में घूमने के लिए शीर्ष स्थानों में से एक है। JTC Holidays Private Limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।